Hello everyone, welcome to Magnet Brains. मैं संचिता जैन आपके एसएसटी एजुकेटर आज के सेशन में लेके आई हूं आप सभी के लिए class 12 के Political Science का चैप्टर नंबर 1, चैप्टर नंबर 1 जिसका नाम है दो ध्रुवीयता का अंत। और आज हम इस चैप्टर का करने वाले हैं पाठ परिचय, यानी कि चैप्टर का इंट्रोडक्शन पार्ट। अब चैप्टर के इंट्रोडक्शन पार्ट में क्या सिखाया जाएगा आपको? चैप्टर के इंट्रोडक्शन पार्ट में मैं बताऊंगी आपको इस चैप्टर के हर एक टॉपिक का बेसिक नॉलेज कि कौन-कौन से टॉपिक्स इस चैप्टर के अंतर्गत आते हैं। ऑलराइट, चलिए तो आज के सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जल्दी से जल्दी और ज्यादा से ज्यादा आज के इस वीडियो को आप सभी लाइक कर दें, शेयर कर दें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है आपको क्लास 6 से लेके class 12 तक के सारे courses free of cost, high quality education के साथ, फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ। जी हाँ, हम आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम में प्रोवाइड कराते हैं। सीबीएसई बोर्ड के साथ साथ mp board, UP board, bihar board, Delhi board, rajasthan board के सिलेबस को भी कवर कराया जाता है, यानी कि 5 स्टेट बोर्ड के सिलेबस को कवर कराया जाता है। काफी सारे स्पेशल कोर्सेज भी हमारे पास, जैसे कि वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश, और इतने सारे कोर्सेज आपको एक ही जगह, एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ, फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराए जाते हैं। अगर आपको ये बुक्स और ये नोट्स की भी जरूरत है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दी गई है, जल्दी से जाइए, क्लिक कीजिए, सारी चीजें सारी जानकारी के साथ आपको मिल जाएंगी। ऑलराइट, चलिए तो शुरू करते हैं आज का चैप्टर नंबर 1 का इंट्रोडक्शन पार्ट आपके लाइक और शेयर के साथ। ऑलराइट, तो जैसा कि ये चैप्टर का टाइटल है हमारा दो ध्रुवीयता का अंत, तो ये दो ध्रुवीयता होती क्या है, सबसे पहली बात तो ये है। तो हम चलते हैं कहाँ, सबसे पहले वर्ल्ड वॉर की तरफ, विश्व युद्धों की तरफ। ठीक है, विश्व युद्धों की तरफ क्यों, वहीं से पूरी कनेक्टिविटी है, वहीं से आपको सबको समझ में आएगा। तो जल्दी से वर्ल्ड वॉर की कहानी सुन लेते हैं। वर्ल्ड वॉर दो हुए थे, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर और second world war. First world war कब हुआ था? 1914 से 1918 तक, 1914 से 1918 तक। और सेकेंड वर्ल्ड वॉर कब हुआ था? सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुआ था आपका 1939 से 1945 तक, यानी 1939 से 1945 तक। ठीक है, दोनों ही विश्व युद्धों में जो पूरा यूरोप है दो खेमों में बटा हुआ था, मित्र राष्ट्र और धुरी राष्ट्र। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का नतीजा आपको पता है कि धुरी राष्ट्रों की हार हुई थी, ठीक है, मित्र राष्ट्र जीते थे। Second world war first world war से भी ज्यादा भयानक हुआ था और उसमें भी पूरा यूरोप दो पार्टी में बटा था, दो खेमों में बटा था, मित्र राष्ट्र धुरी राष्ट्र। ठीक है, शुरुआत किसने करी थी? धुरी राष्ट्रों ने करी थी, खासतौर से जर्मनी ने करी थी। और हार भी किसकी हुई थी सेकेंड वर्ल्ड वॉर में? सेकेंड वर्ल्ड वॉर में भी धुरी राष्ट्र हारे थे, मित्र राष्ट्र जीते थे। ऑलराइट, इतनी कहानी तो आप सभी को पता है।
तो अमेरिका और जापान की कहानी भी आपको पता होगी, पढ़ा होगा आपने, क्योंकि देखो जर्मनी तो हार चुका था, जर्मनी ने हाथ खड़े कर दिए थे, ठीक है, लेकिन जापान, किसकी बात है? जापान की बात है। जापान हार मानने को तैयार नहीं था। ब्रिटेन और अमेरिका दोनों जगह के राष्ट्रपति ने जापान से कहा था कि भाई साहब सरेंडर कर दो। एक निश्चित समय दिया था उनको कि आपने इतनी तारीख के इतने बजे तक अगर सरेंडर नहीं किया है तो फिर कुछ भी हो सकता है। और जापान ने सरेंडर किया नहीं। फिर अमेरिका ने क्या किया था? अमेरिका ने जापान के दो सबसे महत्वपूर्ण शहर हिरोशिमा और नागासाकी पर परमाणु बम गिरा दिए थे, जिससे हिरोशिमा और नागासाकी जो जापान के दो सबसे महत्वपूर्ण शहर थे, उनका नाम और निशान भी मिट गया था। बात आई समझ में? अब देखो, अब सुनना भाई, पूरी दुनिया उस समय कमजोर पड़ चुकी थी, लेकिन दो देश ऐसे थे जो कमजोर नहीं पड़े थे, इवन और ज्यादा मजबूत हो गए थे। वो दो देश कौन से थे? वो दो देश थे अमेरिका और रूस। कौन कौन से देश थे? अमेरिका और रूस। दो देश ऐसे थे जो बहुत ज्यादा शक्तिशाली थे और दुनिया की महाशक्ति के रूप में जाने जाते थे, दुनिया की महाशक्ति के रूप में जाने जाते थे। इनसे ज्यादा पावरफुल कोई नहीं था। तो क्या ये दोनों देश बराबरी से पावरफुल थे? बिल्कुल थे। इन दोनों के पास परमाणु शक्ति थी, ठीक है। अब भाई दो शक्तिशाली देश हैं तो उनके बीच आगे बढ़ने की होड़ होगी कि भाई ये भी पावरफुल है, ये भी पावरफुल है, लेकिन मैं इससे भी ज्यादा पावरफुल बनना चाहता हूं। तो भाई एक दूसरे से जेलसी तो होगी ही, जलन तो होगी ही, शत्रुता तो होगी ही, दुश्मनी तो होगी ही, लेकिन इन दोनों देशों ने आपस में युद्ध नहीं किया था, हथियार लेके युद्ध नहीं किया था। कैसा युद्ध था इन दोनों के बीच? इन दोनों के बीच था शीत युद्ध, कोल्ड वॉर। अब कोल्ड वॉर क्या होता है भाई, शीत युद्ध क्या होता है बताओ भाई, क्या होता है भाई? दोनों देश एक दूसरे के शत्रु तो हैं, लेकिन हथियार से लड़ाई नहीं लड़ेंगे, आपसी मनमुटाव है, मन ही मन में ये लड़ते रहेंगे, चुपचाप लड़ते रहेंगे। ना अमेरिका रूस का कुछ बिगाड़ रहा है, ना रूस अमेरिका का कुछ बिगाड़ रहा है। क्यों नहीं बिगाड़ रहा है? क्योंकि दोनों को पता है कि दोनों के पास महाशक्ति हासिल है, परमाणु शक्ति हासिल है, साधन संसाधन से संपन्न देश हैं, हर तरीके के संसाधन भी दोनों के पास हैं। अगर अमेरिका रूस पर हमला करता है तो रूस भी उसका मुंहतोड़ जवाब देगा, ठीक है, या रूस अमेरिका पर हमला करता है तो अमेरिका भी उसका मुंहतोड़ जवाब दे सकता है। इसलिए दोनों किसी पर हमले नहीं कर रहे हैं, शीत युद्ध आपस में चल रहा है, मन मुटाव इनमें चल रहा है, कोई मित्रता इनमें है नहीं, बस आगे बढ़ने की होड़ इनमें है, ठीक है। तो भाई जो शीत युद्ध हुआ था किसके बाद?
सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद। तो वहीं से प्रारंभ होता है दो ध्रुवीयता का। दो ध्रुवीयता, अब दो ध्रुवीयता क्या है? वही है जो मैंने अभी बताया है कि जब दुनिया में दो महाशक्तियां मौजूद हों, उन दोनों महाशक्तियों में पूरी दुनिया बट जाए, दुनिया के देश बट जाए कि कुछ देश अमेरिका की तरफ हो और कुछ देश रूस की तरफ हो, तो इसे हम क्या कहेंगे? दो ध्रुवीयता, कि पूरी दुनिया दो ध्रुवों में बट चुकी है। ठीक है, ये बात कब की है? दो ध्रुवीयता के अंत के पहले की कहानी है। लेकिन हम शुरुआत कहां से करेंगे इसमें? दो ध्रुवीयता का अंत कैसे होता है। लेकिन किसी चीज का अंत हो उसके पहले ये जानना जरूरी है कि उस चीज की शुरुआत कैसे हुई थी। ठीक है, क्लियर हो रही है बात? तो दो ध्रुवीयता का अंत कैसे होता है उसकी हम चर्चा करेंगे। अब दो ध्रुवीयता के अंत में कोई एक देश तो हारेगा ना। अमेरिका और रूस की बात हो रही है, दो महाशक्ति हैं, उन्हीं के बीच शीत युद्ध चला है, यहीं से जन्म हुआ है दो ध्रुवीयता का, क्योंकि पूरी दुनिया दो ध्रुवों में बढ़ चुकी है, दो खेमों में बढ़ चुकी है। अब किसी एक का अंत होगा जब उस दो ध्रुवीयता का अंत होगा, सिर्फ एक ध्रुव ही रहेगा। ठीक है, <laughs> तो अंत किसका होता है भाई साहब? रूस का, यानी कि सोवियत संघ का अंत हो जाता है यहां पर। क्लियर है कहानी? क्यों हो जाता है? क्योंकि जनता हो जाती है परेशान। ठीक है, जनता कई तरीकों से परेशान हो जाती है, जनता विरोध करने लगती है उनकी साम्यवादी अर्थव्यवस्था का। ठीक है, तो इसके बाद जो है एक देश एक तरीके से हार जाता है क्योंकि जनता उसकी व्यवस्था का विरोध करने लगती है। रूस या सोवियत संघ किस प्रकार की व्यवस्था वाला देश है? समाजवादी अर्थव्यवस्था वाला देश है, जो बात तो करता है गरीबों के उत्थान की, संपत्ति के समान वितरण की, लेकिन इसमें भी कई ऐसी व्यवस्थाएं थी जो उस देश की जनता को पसंद नहीं आ रही थी, जिससे उस देश की जनता एक फ्रीडम फील नहीं करती थी, आजादी को महसूस नहीं करती थी। उसके कारण इनकी व्यवस्था का हो गया अंत, और इस तरीके से होता है द्विध्रुवीयता का अंत। ठीक है, तो ये बेसिक इंट्रो इसमें अपन जानेंगे, उसके बाद हम असली में जानेंगे कि आखिर सोवियत प्रणाली क्या थी या सोवियत संघ था क्या। ठीक है, तो सोवियत संघ में उस समय पंद्रह देश शामिल हुआ करते थे। ठीक है, जो किस पर बात किया करते थे? सोवियत संघ बात किया करता था समाजवाद की। सोवियत संघ किसकी बात किया करता था? समाजवाद की बात करता था। समाजवादी व्यवस्था यहाँ पर पाई जाती थी या समाजवादी अर्थव्यवस्था यहाँ पर पाई जाती थी। अब समाजवादी अर्थव्यवस्था किसकी बात करती थी? संपत्ति के समान वितरण की बात करती थी, गरीबों के उत्थान की बात करती थी, हर व्यक्ति को रोजगार मिले, जितने भी संसाधन हमारे देश में हो हर एक व्यक्ति के लिए उपलब्ध हो। ठीक है, पूरी पूरी पॉजिटिव अप्रोच के साथ इनका काम होता था। ठीक, फिर लेकिन आगे कुछ ऐसी चुनौतियां आई, कुछ ऐसी परेशानियां आई जिससे सोवियत संघ का विघटन भी हुआ, सोवियत संघ खत्म भी हुआ। और इसको हम जानेंगे किसके माध्यम से? थर्ड पॉइंट के माध्यम से, गोर्बाचेव और सोवियत संघ का विघटन। गोर्बाचेव, इनका पूरा नाम है मिखाइल गोर्बाचेव।
मिखाइल गोर्बाचेव। अब मिखाइल गोर्बाचेव क्या है भाई? एक व्यक्ति का नाम है, ठीक है, और ये थे सोवियत संघ के अंतिम राष्ट्रपति, ठीक। इनके समय में होता है सोवियत संघ का विघटन। इसको जानेंगे फिर सोवियत संघ का विघटन हुआ क्यों, ये सारी बातें हम इसमें पढ़ेंगे। विघटन की परिणतियां क्या हुई, विघटन का परिणाम क्या हुआ, बात ये आती है। अभी हमने क्या पढ़ा था? दो ध्रुवीयता। दो ध्रुवीयता का अंत कैसे होता है? एक ध्रुव जीवित रहेगा, एक की हार हो जाएगी। तो रूस की हार हुई थी, यानी कि सोवियत संघ की हार हुई थी, एक तरीके से कहा जाए, ठीक है। और सोवियत संघ किस प्रकार की अर्थव्यवस्था वाला देश है? समाजवादी अर्थव्यवस्था वाला देश है। और अगर हम अमेरिका की बात करें, किसकी बात करें? अमेरिका की बात करें, तो अमेरिका किस प्रकार का देश है? अमेरिका पूंजीवादी, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था वाला देश है, बिल्कुल है, ये बात हम सभी को पता है, ठीक, क्लियर। तो जैसे ही सोवियत संघ का विघटन होता है, हर जगह हर जगह फिर किसकी स्थापना होती है? पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की स्थापना होती है। क्योंकि जो यूरोप की अगर हम बात करें, ठीक है, यूरोप की अगर हम बात करें तो यूरोप दो भागों में बटा हुआ था, क्लियर। एक था पश्चिमी यूरोप, पश्चिमी यूरोप, और एक था आपका पूर्वी यूरोप। तो पूर्वी यूरोप तो भैया सोवियत संघ में ही शामिल था, इनका ही समर्थन करता था, लेकिन पश्चिमी यूरोप के देश अमेरिका की पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के समर्थन में थे। अब जब इस तरफ की हार हो चुकी है, ठीक है, सोवियत संघ का विघटन हो चुका है, तो अब पूर्वी यूरोप में, पूरे पूर्वी यूरोप में किस प्रकार की अर्थव्यवस्था आएगी? जो अमेरिका में चलती है, जिसको पश्चिमी यूरोप के लोग फॉलो करते हैं, यानी कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था। क्लियर हो रही है बात? तो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था यहां भी एंटर कर गई, ठीक है, समझ में आई बात? तो काफी सारी चीजें हमें देखने को मिलेंगी विघटन के परिणाम के रूप में। उसके बाद साम्यवादी शासन के बाद हम शॉक थेरेपी के बारे में जानेंगे। अब साम्यवादी शासन तो भैया खत्म हो चुका है, उसके बाद शॉक थेरेपी क्या है, किसकी बात करेंगे? Shock therapy. तो शॉक थेरेपी इस शब्द का अर्थ क्या होता है? शॉक, किसी को शॉक देना। शॉक में तो दर्द ही मिलेगा ना, अगर आपको कोई करंट लगाकर ठीक कर रहा है तो क्या मिलेगा? दर्द मिलेगा। कोई जैसे अपन कहते हैं ना या सुनते हैं या देखते हैं कि भाई अगर किसी को पागलपन के दौरे उठते हैं तो उसको करंट दिया जाता है, ठीक है, शॉक थेरेपी के माध्यम से उसका उपचार किया जाता है, ठीक है। तो शॉक थेरेपी में क्या हो रहा है? पहले उस व्यक्ति को चोट पहुंचाई जा रही है और उसके द्वारा उसका उपचार किया जा रहा है। तो बस वही बात है यहां पर, शॉक थेरेपी इसका अर्थ होता है आघात पहुंचाकर उपचार करना, आघात पहुंचाकर उपचार करना। ऑलराइट, तो साम्यवादी शासन तो भैया खत्म हो चुका था, ठीक है। अब क्या होता है, अब भाई उपचार के रूप में क्या होता है, दो अंतरराष्ट्रीय संगठनों का आपने नाम सुना होगा, कौन-कौन से? वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ, ठीक है, विश्व बैंक और इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड यानी कि अंतरराष्ट्रीय मुद्रा कोष, इनका नाम सुना होगा। इनके माध्यम से पूंजीवादी अर्थव्यवस्था को बढ़ावा दिया गया। पहले क्या किया गया, साम्यवादी शासन को खत्म किया गया, फिर उसका उपचार कैसे किया जा रहा है, उसके उपचार के लिए पूंजीवादी अर्थव्यवस्था को फॉलो किया जा रहा है, जिसमें वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ के द्वारा सहायता भी प्रदान की जा रही है। ऑलराइट, फिर उस शॉक थेरेपी के क्या परिणाम निकले, ये सारी बातें जानेंगे। फिर उस समय संघर्ष और तनाव का दौर किस प्रकार से था, इसको जानेंगे। फिर यहां पर एक और मुख्य मुद्दा आएगा कि पूर्व साम्यवादी देश और भारत के बीच किस प्रकार के संबंध रहे थे। जो पूर्व में साम्यवादी देश थे, जो समाजवादी अर्थव्यवस्था को फॉलो करते थे, उनके और भारत के संबंध कैसे रहे, इनका क्या लेन देन था, क्या मेल जोल था, उसके परिणाम क्या निकले, ये सारी बातें हम इस टॉपिक में जानेंगे। ऑलराइट, तो कौन-कौन सी बातें हम इस चैप्टर में सीखनी है, वो बात समझ में आई? फ्रेम क्रिएट हुआ आपके माइंड में? कोई दिक्कत, कोई परेशानी? चले आगे। चलिए, तो भाई इस तरीके से हम हर एक टॉपिक को हर एक वीडियो के माध्यम से एक्सप्लेन करते हुए, आपको बहुत अच्छे से समझाते हुए हर एक कंसेप्ट के साथ पढ़ेंगे। और इसके बाद जैसे ही चैप्टर आपका खत्म होगा, उसके NCERT सॉल्यूशंस आपको कराए जाएंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन कराए जाएंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी कराए जाएंगे, साथ ही साथ इस चैप्टर का कंप्लीट चैप्टर रिवीजन भी आपको कराया जाएगा। ऑलराइट, क्लियर? चलिए, तो इस चैप्टर को हम इस तरीके से कंप्लीट करेंगे। इवन हर एक चैप्टर को इसी फॉर्मेट में हम पढ़ने वाले हैं। तो भाई साहब class 12th स्टूडेंट्स बहुत अच्छे से तैयार हो जाइए, बहुत अच्छे से रेडी हो जाइए और सब तक इंफॉर्मेशन पहुंचा दीजिए कि Magnet Brains Hindi medium channel पर आपकी डिमांड पर Political Science की क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं। तो जल्दी से सब कर दो चैनल को सब्सक्राइब, आज के वीडियो को लाइक और शेयर, ताकि सभी बच्चे जुड़ जाएं। ऑलराइट, चलिए तो चलते हैं और मिलते हैं जल्दी ही इस चैप्टर के पहले टॉपिक के साथ। नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जैसे ही आपके पास इसका वीडियो पहुंचे उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत ही मिल जाए और आप हमारे साथ तुरंत ही जुड़ जाएं। तो अगर आप हमारे डेली के लाइव सेशन और रिकॉर्डेड सेशन से जुड़ना चाहते हैं, सारी चीजें उपलब्ध हैं मैग्नेट ब्रेन्स के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन पर। मैग्नेट ब्रेन्स इंडिया का number one hundred percent free online education platform है। इसके अलावा अगर आप ई बुक्स और ई नोट्स भी चाहते हैं, उसकी लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहां से आप अवेल कर सकते हैं। सारी चीजें सारी जानकारी के साथ प्राप्त कर सकते हैं। हमारे पास आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेस हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में उपलब्ध हैं। सीबीएसई बोर्ड के साथ साथ दिल्ली, बिहार, यूपी, एमपी और rajasthan board के सिलेबस को भी कवर कराया जाता है।
काफी सारे स्पेशल कोर्सेज भी हमारे पास, जैसे कि वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। और इतने सारे कोर्सेस आपको एक ही जगह, एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ, फुली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराए जाते हैं। Magnet Brains यूट्यूब के अलावा अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और व्हाट्सएप पर भी है। आप हमें यहाँ भी फॉलो कर सकते हैं, यहाँ से भी सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आज के सेशन को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.